दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं कुकू की फ़ेमस वेब सीरीज़ सुनो ससुर जी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है कि एक कपल साथ में रोमांस कर रहे होते हैं, जिसमें पति अपनी पत्नी को आधे में ही छोड़ देता है और वो ठंडा पड़ जाता है, जिसके बाद उसकी पत्नी उसे बहुत सुनाती है क्योंकि वो इसे खुश नहीं कर पाता है। अब इनकी सारी बातें बाहर बाबूजी सुन रहे होते हैं। अब बहू अपने आप को संतुष्ट करने के लिए ककड़ी से जाकर इंजॉय करती है, जो कि बाबूजी देख लेते हैं। और जब बाबूजी से एक गमला गिर जाता है तो बहू देखकर वहाँ से डर के भाग जाती है और ककड़ी वहीं छोड़ जाती है। ससुर जी जाकर उठाकर उस ककड़ी को सूंघने लग जाते हैं, फिर बाद में उस ककड़ी को खा भी जाते हैं। दिन इसका पति काम पर चला जाता है और ये किचन में खाना बना रही होती है और ससुर जी नौकर से मालिश करवा रहे होते हैं। अब ससुर जी नौकर को किसी बहाने से बाहर भेज देते हैं और खुद बहू से बोलते हैं चाय लाने को। जब बहू चाय लाती है तो कहते हैं कि मेरे सिर में मालिश कर दे और अब वो इनके सर की मालिश करती है और इतने में ही ससुर जी पहले तो उसके पैरों पर चढ़ते हैं, फिर धीरे धीरे उसके ऊपर चढ़ते जाते हैं। बहू भी कुछ नहीं कहती है और अब वो उसे उठाकर कमरे में ले जाते हैं और उसकी साड़ी खोलकर उसके साथ रोमांस करने लग जाते हैं और यहाँ पर नौकर वापस आ जाता है क्योंकि वो थैला ले जाना भूल गया था। अब उसे यहाँ पर आवाज़ें आती हैं और वो जाकर देखता है तो वहाँ पर बहू और ससुर दोनों साथ में लगे होते हैं। ये देखकर इसका भी मन कर जाने लगता है और ये खुद को अपने हाथों से ही संतुष्ट करने लगता है। अब रोज इसके पति के बाहर जाते ही इन दोनों के बीच में रोमांस होता है और नौकर इन दोनों को देखता रहता है। एक दिन जब ये दोनों बेटे और बाप दोनों चाय पी रहे होते हैं तो इसकी बहू को उल्टी आ जाती है और ये लोग डॉक्टर को बुलाते हैं तो डॉक्टर बताता है कि ये माँ बनने वाली है। अब ये बात सुनकर उसका पति हैरान हो जाता है, बोलता है कि मैंने तो कुछ किया ही नहीं, फिर ये बच्चा किसका है? वो पूछने लगता है तो उसका बाप कहता है, बेटा तेरा ही होगा और किसका होगा, तूने शायद नशे में कर दिया हो कुछ और तू भूल गया हो। तो वो कहता है, ये हो ही नहीं सकता, ये मेरा बच्चा है ही नहीं। और ये बार बार अपनी पत्नी पर चिल्ला चिल्ला कर बोलता है, ये बच्चा किसका है, तूने ही कहीं पर मुँह काला किया है, ये किसी और का बच्चा है। तो उसका बाप बोलता है कि ये मेरा बच्चा है। अब इसका पति कहता है कि तुम लोगों ने मुझे धोखा दिया है, मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। तो उसकी पत्नी कहती है, और हम क्या करते, तुमने भी तो हमें धोखा दिया है, तुमने भी तो नहीं बताया कि तुम नपुंसक हो। अब इसके पापा कहते हैं कि अगर ये बात बाहर पता चली तो हमारी सबकी बदनामी होगी, इसीलिए बेहतर ये होगा कि जो जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दें। अब वो बेचारा चुप हो जाता है, वो क्या बोल सकता है, उसकी भी तो गलती थी। अब अगले दिन फिर से इन दोनों का वही रोमांस चल रहा होता है और इतने में ही ससुर जी थक जाते हैं और वो पानी पीने के लिए बाहर जाते हैं। तो बहू कहती है क्या हुआ, तो वो कहता है बस पानी पी के आया, और वो पानी पीकर बाहर ही सो जाता है। हर बार की तरह इस बार भी नौकर इन दोनों को देख रहा होता है और वो फ़ायदा उठाकर अंदर कमरे में आ जाता है और बहू के पीछे से ही लग जाता है। बहू को तो पहले पता नहीं चलता कि पीछे कौन है, लेकिन बाद में जब वो मुड़ती है तो उसे पता चलता है कि ये नौकर है। वो उसे बोलती है कि तुम रुको मत, तुम लगे रहो, क्योंकि इसे तो बस अपनी प्यास बुझानी है। और ये एपिसोड यहीं पर ख़त्म हो जाता है। वेल दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसी मज़ेदार वेब सीरीज़ के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर एक नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके।